वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं बांग्लादेश और इंग्लैंड के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। तो नो डाउट आप सबको मालूम होगा काफ़ी बड़ा मैच है ये। और देखिए कल जो है ना, कल और परसों मैंने कोई मैचेस कवर नहीं किए और उसका रीज़न सिंपल है कि मैं काफ़ी बिजी था। और बिजी रहता है ना बंदा, तो चाहे कितने भी अच्छे मैच हो और कितने भी बुरे मैच हो, कोई भी कवर नहीं कर पाता है। अब ये वाला मैच जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो बांग्लादेश और इंग्लैंड का, इस मैच के अंदर हमें चाहिए डब्ल्यू I N यानी कि विनिंग। अब विनिंग कैसे करें वो तो यार जब आप वीडियो को देखोगे ना तब आपको पता लगेगा कि कौन आपका ट्रम्प कार्ड है, कौन सी टीम आपको यूज करनी है। जब टीम इंग्लैंड बॉलिंग करे तो कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट होंगे, जब बांग्लादेश बॉलिंग करे तो कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट होंगे। तो सारी चीज़ें वीडियो में है, बस रिक्वेस्ट आपसे ही है कि पूरा देखना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले देखिए जो लोग ऐसे हैं ना जो टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो मेरे भाई सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो है टेलीग्राम से ज्वाइन होना। और ज्वाइन होने का जो रीज़न है ना वो है इस मैच की जो फाइनल टीम होगी, जो कि आप सबको मालूम होगा इंग्लैंड का मैच है, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, लगभग अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा जो गेम है वो टॉस पर डिपेंड है। तो जो टॉस के बाद टीम आएगी ना वो टेलीग्राम चैनल पे आने वाली है। और टेलीग्राम ज्वाइनिंग का जो तरीका है ना वो है वीडियो की जो आप लोग वीडियो देख रहे हो ना उसके डिस्क्रिप्शन में और वो comment बॉक्स में दोनों जगह पे मैंने लिंक दिया हुआ है। जैसे लिंक पे क्लिक करोगे भाई डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लोगे। और उसके अलावा इस वीडियो पे जिस बंदे ने पहला लाइक और comment किया उसको कॉन्ग्रेचुलेशन फ्री में सौ रुपये विन कर गया। आप भी कर सकते हो। इसी वीडियो में एक गिव अवे और है और वो है comment गिव अवे। एक रैंडम comment यूजर को इस बार ढाई सौ रुपये मिलने वाले हैं। सौ रुपये नहीं है, ढाई सौ रुपये फ्री में मिलेंगे। आप comment करके जाना, कुछ भी comment कर सकते हो, उसमें कोई लिमिट नहीं है कि भाई कोई आप अच्छा comment करो चाहे आप कोई मतलब बुरा comment करो। बाकी बुरा करोगे तो भाई मिलने वाला है नहीं, मैं आपको बता दूँ, ये तो कौन देता है भाई। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। बाकी यार रैंडम comment पिकर में आ गए तो भाई मिलेगा, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। चलिए अगर मैं बात करता हूँ मैच के बारे में तो पहला मैच होगा, ऑब्वियसली बात है, मतलब वैसे तो ऑलरेडी मैचेस उन्होंने खेले हैं ओडीआई के मैचेस, लेकिन ओडीआई और टी ट्वेंटी में रात दिन का अंतर होता है, ठीक है। ओडीआई में बटलर जैसे प्लेयर पाँचवें पे आते हैं और टी ट्वेंटी में ओपनर प्लेयर आता है बंदा। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, ये जो मैच होगा ना वो बांग्लादेश में है, ठीक है। और बांग्लादेश का पीछे आप ये मत समझना कि भाई पूरा का पूरा स्पिन है। इवन ड्रीम इलेवन भी आपको पता है क्या बोला है, गुड फॉर पेसर्स। तो पेसर्स के लिए ये जो मैच है ना वो अच्छा रहता है स्पिन के कंपेयर में। और इसी के बेस पे नहीं, मतलब यही नहीं है, हालांकि पिच रिपोर्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी, पिच रिपोर्ट के बेस पे ही टीम को रेडी करना, ये चीज़ अब ध्यान रखना, बिल्कुल भी भूल मत जाना। अगर थोड़ा सा भी, मतलब थोड़ा सा क्या, अगर स्पिन नाम आ गया ना तो मतलब सारे के सारे जो प्लेयर्स है, जैसे कि ना आप मोइन अली को ड्रॉप कर सकते हो, ना आदिल राशिद को, रेहान अहमद को। रेहान अहमद बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अभी बताऊंगा मैं भी आपको ट्रम्प कार्ड, ठीक है। तो फिर वहाँ पे क्या स्पिन बॉलर इंपॉर्टेंट होंगे। बाय the way यहाँ पे जो मैचेस खेले गए हैं ना अभी, उनमें अगर आप देखोगे तो ये मैच था एक, ठीक है, एक ये मैच था, दो तो ये हो गए और एक तीसरा मैच ये रहा। सब मैच में देख लो आप लोग, पेसर्स से मतलब पेसर्स भी, स्पिनर भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन पेसर्स का अगर आप देखोगे जैसे यहाँ पे देखो छः विकेट, ठीक है, और रन भी देखो बहुत अच्छा खासा स्कोर हो रहा है।
हर टीम एक अच्छा स्कोर कर रही है 150 से ऊपर ही हर टीम का स्कोर। तो एक्सपेक्टेड चीज़ ये है कि यहाँ पे आप लोगों को अगर इंग्लैंड की टीम बैटिंग करती है तो एक अच्छा स्कोर दिखेगा, और अगर इंग्लैंड की टीम बॉलिंग करती है तो एक बैलेंस विकेट दिखेगा, जहाँ पे बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी होनी चाहिए। मतलब क्योंकि ऑब्वियसली बात है यार, एक कमज़ोर टीम हो, मतलब उतनी कमज़ोर तो नहीं है बांग्लादेश, और इनके लिए सबसे बड़ा पॉइंट जो है ना वो ये है कि इनके ग्राउंड पर मैच हो रहा है, और इनके होम ग्राउंड पर मैच होगा तो भाई टीम टक्कर तो देगी ही देगी। तो इसलिए जो मैच होगा उस केस में फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा। या अगर मैं बात करता हूँ टोटल मैचेस की, तो 20 मैचेस खेले गए, बैटिंग फर्स्ट भी 10 जीती है और बॉलिंग फर्स्ट भी 10 जीती है। बाय द वे जो पहले बैटिंग करेगी उनके जो विनिंग के चांसेज वो ज़्यादा है, और उसका रीज़न मुझे बताने की ज़रूरत है नहीं। और उसका रीज़न यही है कि भाई जो टीम मतलब पहले बैटिंग करेगी तो जो सेकंड इनिंग होगी उसमें लिटिल बिट स्पिनर्स को गेम में आना ही, मतलब आ जाएंगे, आना क्या पड़ेगा, क्योंकि वो थोड़ी सी जो विकेट है वो स्लो हो जाएगी। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर बांग्लादेशी टीम बॉलिंग बैटिंग करती है ना पहले, तो इनके जो स्पिन बॉलर है वो फास्ट बॉलर से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन वहीं पे अगर ये टीम पहले बॉलिंग करती है तो इनके फास्ट बॉलर इनके स्पिन बॉलर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, ये रिसेंट के पाँच मैचेस है जो इस वेन्यू पे खेले गए थे। ठीक है, और ये बांग्लादेशी प्रीमियर लीग के हैं। यहाँ मैं बात करता हूँ रिसेंट फॉर्म की, तो इंग्लैंड के पाँच में से ती, मतलब चार मैच में विनिंग है टी ट्वेंटी में, और बांग्लादेश के पाँच में से दो मैच में विनिंग है। इंग्लैंड और बांग्लादेश के बीच सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच हुआ है जिसमें इंग्लैंड की टीम जीती है। विनिंग रेशियो 65 और 35 है, यही रेशियो बढ़ के 45 टू 55 हो जाएगा अगर बांग्लादेशी टीम पहले बैटिंग की तो। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ प्रोबेबल इलेवन की, तो लिटन दास जो अभी रिसेंटली बहुत गंदी फॉर्म में मैं बोल, और ये वैसे भी देखिए इसी टाइप का प्लेयर है जो जीरो या तो जीरो या बहुत बुरा मारता है, तो वही है, तो ओपन करेगा ये। बाकी वर्सेस इंग्लैंड की इन्होंने जो मैच खेला था उसमें नौ रन का स्कोर था। वेन्यू पे अगर आप देखोगे ना तो वेन्यू पे लास्ट के मैच में तो जीरो है, लेकिन उससे पिछले वाले मैचेस बहुत तगड़े हैं। तो लिटन दास इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ध्यान रखना। रोनी तालुकदार इनके साथ ओपन करेंगे, और रोनी तालुकदार की जो रिसेंट फॉर्म है ना वो बहुत गजब है। और फिर अगर मैं नॉर्मली बोलूँ तो, लेकिन बस ये चीज़ ध्यान रखना, वेन्यू पे बहुत गंदा रिकॉर्ड है, और साथ ही में इंग्लैंड जैसी बेहतरीन टीम खेल रही है, तो मैं उतना अच्छा स्कोर तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ ये है कि ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में आप इनको ट्राई कर सकते हो। नजमुल हुसैन शांतो बहुत अच्छा प्लेयर है और इनको मैं आराम से पिक करूंगा, क्योंकि एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, बहुत ही लाजवाब है, सबसे अच्छी फॉर्म में है शाकिब के बाद इस प्लेइंग इलेवन के अंदर। और शाकिब तो हमेशा रहता ही बढ़िया है, क्योंकि वो बॉलिंग भी लाजवाब करता है और बैटिंग में तो है ही, और सबसे बेस्ट भी वही है। बाकी उसके बाद सबसे अच्छी फॉर्म में अगर कोई है तो वही नजमुल हुसैन शांतो है। नूरुल हसन है, उसके बाद शाकिब अल हसन है, अफीफ हुसैन है। अफीफ हुसैन इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेगा, ध्यान रखना, क्योंकि ये बॉलिंग भी करता है और मतलब कर सकता है अगर लिटिल बिट स्पिन को हेल्प हुई तो, और साथ में ये हिटिंग करेगा और हिटिंग बहुत ही लाजवाब। उसके बाद यहाँ से और वेन्यू पे रिकॉर्ड देखो आप इनका, बहुत लाजवाब रिकॉर्ड है इस वेन्यू पे, ठीक है। मेहदी हसन मिराज है, मेहदी हसन मिराज का इस वेन्यू पे एक भी मतलब विकेट है नहीं, ध्यान रखना।
और रिसेंटली अगर मैं बात करता हूँ, रिसेंटली मैं जो इनके मैचेस खेले गए सब में मतलब लास्ट के तीन मैच में पाँच विकेट हैं और बाकी के दो में जीरो विकेट है। उसके बाद नसूम अहमद है। नसूम अहमद एक विकेट टेकर बॉलर है और अगर टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर ऑलमोस्ट ही आपके लिए स्मॉल लीग के लिए मस्ट पिक होगा। हसन महमूद है, जब टीम पहले बॉलिंग करेगी तो जैसे ये मस्ट पिक होगा ना नसूम अहमद फर्स्ट बैटिंग पे, तो वैसे ही सेम रोल नसूम के अलावा हसन महमूद का है। हसन महमूद का लेकिन उल्टा है कि ये जब टीम पहले बॉलिंग करेगी ना तब इंपॉर्टेंट है, बैटिंग करेगी तो कोई मतलब बनता भी नहीं इनको लेने का, क्योंकि अगर इन्होंने ज़्यादा स्कोर नहीं किया तो इसकी डेथ में कोई मतलब ही नहीं बनेगा। उसके बाद यहाँ से तस्कीन है, तस्कीन बहुत अच्छा करता है भाई, मतलब मोस्टली इंटरनेशनल मैचेस में बहुत ही अच्छा करता है बंदा। उसके बाद यहाँ से मुस्ताफिजुर है, सबसे अच्छा प्लेयर है लेकिन सबसे गंदी फॉर्म में है, सबसे गंदी फॉर्म है मुस्ताफिजुर रहमान, ध्यान रखना इस बात में, ठीक है। तस्कीन और शाकिब मोस्टली ओपनिंग करेंगे, नसूम भी कर सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। और डेथ ओवर्स में मुस्ताफिज और तस्कीन, बेंच पे जो प्लेयर है वो आपकी स्क्रीन के सामने, मैं भी तनवीर इस्लाम खेल ले और बहुत अच्छा प्लेयर भी है तनवीर इस्लाम, बट खेलेगा किसकी जगह वो सबसे बड़ी दिक्कत थी, इसलिए मैंने इनको बेंच में मेंशन किया है। और फिर ये वैसे भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट है। जोस बटलर ओपन करेंगे फिलिप सॉल्ट के साथ और दोनों के दोनों लाजवाब प्लेयर, बहुत मतलब बहुत ही लाजवाब। और बटलर तो इवन कैप्टन होगा मेरा। इनके साथ वनडा बनाएंगे डेविड मलान। डेविड मलान की इस वेन्यू पे बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है। और वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ मतलब रिसेंट फॉर्म की तो वो भी ठीक ठाक है। बेन डकेट है, डकेट अगर टीम पहले बैटिंग करती है इंपॉर्टेंट होगा, बॉलिंग करती है तो भी है लेकिन तब ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि अगर ज़्यादा स्कोर नहीं बना तो बटलर अकेला ही चेंज कर जाएगा सारे रन्स को। मोइन अली, सॉरी सैम करन है, मोइन अली है। मोइन अली सिर्फ पिच रिपोर्ट के ऊपर डिपेंड होगा कि लेना है कि नहीं। अगर स्पिनर्स को हेल्प नहीं हुई कोई मतलब नहीं इनको लेने का, क्योंकि ये सातवें बॉलर है, ध्यान रखना, ठीक है। मोइन के बाद वॉक्स है, रेहान है, आदिल है और जोफ्रा आर्चर है। देखिए चार ओवर जोफ्रा के फिक्स है, आदिल राशिद के चार ओवर फिक्स है, रेहान के भी चार ओवर फिक्स है, क्रिस वोक्स के भी चार ओवर फिक्स है। और जो पांचवा प्लेयर रहेगा ना वो टॉपली, वुड और जॉर्डन। वुड के ओवर कर सकते हैं ना तो जॉर्डन के ओवर कटेंगे ना टॉपली के। हाँ अगर स्पिनर्स को हेल्प मतलब नहीं हुई तब की बात है, अगर हुई तो उस केस में फिर या तो वॉक्स के ओवर कटेंगे, सैम करन के कटेंगे नहीं, और या आर्चर के भी मोस्टली नहीं कटने चाहिए। मतलब यही है कि देखिए पांचवा जो प्लेयर है ना बॉलर खेलेगा वो टॉपली, वुड और वॉक्स, इन तीनों में से कोई एक खेलेगा, कोई भी खेल सकता है, इसमें मतलब कोई फिक्स नहीं है। उसके बाद यहाँ से पावर प्ले में जोफ्रा आएगा और रेहान के साथ, और डेथ में जोफ्रा आएगा। अगर देखिए टॉपली खेलता है ना तो सेम करन और टॉपली आ जाएंगे डेथ में, अगर वहीं पे जॉर्डन खेलता है तो सेम करन जॉर्डन आ जाएंगे, लेकिन अगर वुड खेलता है तो वुड के ओवर पहले ही हो जाएंगे, तो उस केस में डेथ में आर्चर और यहाँ पे करन आएंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान रख के चलना जब आप टीम रेडी करोगे। चलिए अब हम बात करते हैं ट्रम्प कार्ड की। तो रेहान अहमद इस मैच का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है, ये चीज़ ध्यान रखना। रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, एक तो ये विकेट टेकिंग क्वालिटी का बॉलर है, और उसके बाद इनका जो सिलेक्शन रेट है ना वो आप देखिए, मतलब बंदे का केवल पाँच कहाँ गए, एक परसेंट सेलेक्टेड है भाई, बहुत ही शानदार ट्रंप कार्ड है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। और इनके ओवर नहीं कटेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि इंग्लैंड के नए जो प्लेयर्स आते हैं ना, उनके बहुत कम चांस होते कि ओवर कटे। वो तब करते हैं जब ये बहुत गंदी बॉलिंग करें, मतलब जब पहले ओवर में बीस खा गया हो, फिर दूसरे ओवर में आओ उसमें बीस खा गया तो फिर क्यों ओवर क्यों मिलेगा भाई। लेकिन पहले ओवर में आया कोई विकेट नहीं मिला कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड में कोई विकेट नहीं मिला कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनके ओवर नहीं कटेंगे क्योंकि इंग्लैंड नए यंगस्टर्स को मौका देती है कि भाई जा तो बॉलिंग करे। इंडिया की तरह इंडिया भी मतलब अभी अगर आप देखोगे ना तो जैसे कि शमी हो गया, जसप्रीत बुमराह हो गया, इनके तो ओवर फिक्स है, चाहिए कितना भी बुरा कुटें। अभी कोई नया प्लेयर आ गया तो भाई उनके ओवर कट जाते हैं। वही है, अभी देखा ही होगा आपने वो मतलब शिवम मावी का पहले मैच में चार विकेट लिए, सेकंड मैच में बंदे को चार ओवर बॉलिंग भी नहीं मिली। तो वो चीज़ इनके साथ नहीं है। तो यंगस्टर्स को मौका देते हैं और यही मुझे सबसे बेहतरीन खासियत लगती है इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, इन टीमों की, जो पहले उन प्लेयर को मौका देते हैं जो नए आते हैं, ताकि एटलीस्ट उनका टैलेंट भी बाहर आए और साथ में उनका परफॉर्मेंस भी। चलिए अब हम बात करते हैं डेमो टीम की, ठीक है। देखिए हसन महमूद का मैंने अभी बताया था ना आपको एक पॉइंट, वो ध्यान रखना। डेमो टीम की बात करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि टेलीग्राम चैनल से जो नहीं जुड़े ना भाई, वो डिस्क्रिप्शन के लिंक से ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो फाइनल टीम होगी वो आपको यही मिलने वाली है। उसके अलावा जिन यूजर्स ने Vision11 डाउनलोड नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। देखिए डाउनलोड करना नहीं करना मर्जी है आपकी, लेकिन कुछ फीचर्स हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले एंट्री फीस देखिए, अदर ऐप्स पे आपके काफ़ी ज़्यादा अमाउंट लिया जाता है स्मॉल लीग में, वहीं पे यहाँ पे आपके काफ़ी अमाउंट का सेव हो जाएगा, जिनसे कि आप अदर कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हो। दूसरी बात, जो कंपटीशन है वो कम मिलेगा। और तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये, यहाँ का जो बेहतरीन फीचर है ना वो ये कि एक क्लिक के अंदर आप इतने सारे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर, दो सौ है वैसे मैक्सिमम, इतने सारे तो नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों यार कितना टाइम से हो जाता है। तो ये कुछ फीचर्स हैं, डाउनलोड करना चाहो नहीं चाहो वो तो मर्जी आपकी है, बट इन फीचर्स का फ़ायदा आप उठा सकते हो अगर आप डाउनलोड करोगे तो, ठीक है। अब मैं आपको डेमो टीम कॉम्बिनेशन दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए ये मेरी डेमो टीम मतलब रहने वाली है, है ना। और इलेवेंथ प्लेयर जो होगा वो जैसे कि लाइक मान के चलिए अगर ये टीम पहले मतलब बैटिंग करती है कौन सी, इंग्लैंड की, तो तस्कीन को मैं लूँगा, और बॉलिंग करती है तो शायद मतलब इंग्लैंड बॉलिंग करती है तो शायद इनकी जगह पे मैं, जैसे मेरा इलेवेंथ प्लेयर रेहान तो होगा ही, तो इनकी जगह पे फिर मैं अफीफ हुसैन को लूँगा जो बैटिंग से भी पॉइंट देंगे और बॉलिंग कर सकते हैं, है ना। फिर मतलब वही चीज़ है कि यार England single handedly matches game के अंदर है, तो फालतू का रिस्क लेना बहुत गंदी हरकत है ये, इसीलिए, है ना। तो अभी फ़िलहाल के लिए मेरी ये डेमो टीम है, हाँ, बट ये ध्यान रखना अफीफ को ड्रॉप करके मैं यहाँ से तस्कीन को ले लूँगा, अगर ये टीम पहले बॉलिंग की तो। और मुस्ताफिजुर अनदर गुड ऑप्शन है। मेहदी को इसलिए लिया है, एक तो बॉलिंग तो करेगा ही करेगा, एक दो ओवर भी करे कोई दिक्कत नहीं करेगा, लेकिन और साथ में बैटिंग बहुत बेहतरीन, तो बैटिंग बैकअप के बेस पे लिया है मैंने मेहदी को। Sam Curran default pick, Malan important, Salt default pick, Najmul की जगह पे अगर आप चाहो तो अफीफ हुसैन अनदर गुड ऑप्शन है, बट मैं नजमुल के साथ इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि बंदे की फॉर्म जो है ना, और फॉर्म सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्रिकेट के अंदर, जिसकी फॉर्म उसका गेम, तो वही चीज़ रहने वाला है। बाकी इंग्लैंड की बॉलिंग बहुत तगड़ी है भाई, फॉर्म वॉर्म सब बाहर निकाल के फेंक देंगे, ये चीज़ भी ध्यान रखना। तो अफीफ का है, बॉलिंग बैकअप देगा, ट्राई करना चाहो बिल्कुल ले सकते हो एक बैकअप के रूप में। फिलहाल ये डेमो टीम है, सब, मतलब मेरा बेहतरीन और जो मेरा सबसे फेवरेट प्लेयर है वो मेरा कैप्टन यानी कि जोस बटलर हमारे कैप्टन होंगे। वीसी डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर, जैसे मान के चलिए इंग्लैंड की टीम ने करी बॉलिंग, तो उस केस में मैं वीसी आर्चर को या सेम करन को भी दे सकता हूँ, लेकिन अब भी फ़िलहाल मैं सेफ जा रहा हूँ, यानी कि कैप्टन मेरा बटलर है, वीसी मेरा शाकिब है। आप बिल्कुल सेफ जा सकते हो, बिल्कुल मतलब कोई रिस्क नहीं, कैप्टन शाकिब वीसी बटलर, क्योंकि बटलर और शाकिब में शाकिब बॉलिंग भी करता है, बॉलिंग का बैकअप भी रखता है, तो वहाँ से चार ओवर्स का बैकअप रहेगा, अगर एक दो विकेट निकाल लिया हो गया काम। तो ये चीज़ आप अप्लाई कर सकते हो अपनी टीम के अंदर अगर आप चाहो तो, बट फिलहाल मेरी टीम का कैप्टन बटलर है, वाइस कैप्टन मेरा शाकिब अल हसन है। जो चेंजेस होंगे टीम्स के अंदर उसके लिए फिर टेलीग्राम है ही, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से ज्वाइन कर लेना। और हाँ, एक comment करते हुए जाना, क्योंकि एक रैंडम comment आपको फ्री में ढाई सौ रुपये विन करवा देगा, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं इस वीडियो में।